हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं स्टिक cutlet, यानी कि icecreem के डिज़ाइन का cutlet. बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार, बच्चे बड़े सभी एंजॉय करेंगे और मज़े से खाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर लीजिएगा। तो चलिए अब शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने एक पैन लिया है, इसमें हम सबसे पहले तैयार करेंगे अपनी cutlet का बेस। ये बेस हम बनाएंगे आलू के साथ। तो चलिए हम पहले आलू का बेस तैयार कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ पे हमने डाल दिया है मस्टर्ड ऑयल एक चम्मच। जैसे ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा इसमें हम डालेंगे जीरा। तो यहाँ पर मैं एक छोटी चम्मच जीरा का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो एक छोटी चम्मच हमने इसमें जीरा डाल दिया है। थोड़ा सा वेट करेंगे, तीस सेकंड के अंदर ही आपका जीरा अच्छे से भुन जाएगा, यानी इसका कलर थोड़ा सा चेंज होने लग जाएगा। तो इस स्टेज पर हम डाल देंगे इसमें एक मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज और दो से तीन हरी मिर्च। मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, बच्चों के लिए बनाएं तो मिर्च कम ही इस्तेमाल करें। तो बस एक बार इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तो इसे बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर इसको पकाना है और इसका कलर बहुत ज़्यादा ब्राउन आपको नहीं करना है, बस थोड़ा लाइट ब्राउन ही करना है। चलिए जब तक ये हमारा ब्राउन हो रहा है प्याज, तब तक हम अपनी आलू तैयार कर लेते हैं। चार से पाँच आलूओं को यहाँ पर मैं ग्रेट करके लूँगी। आप चाहें तो मैशर से मैश कर लें, वो भी सही रहता है, लेकिन ग्रेटर से ग्रेट करने पे भी बिल्कुल लम्स नहीं होते, गुठलियाँ नहीं होती और एकदम मज़ेदार चीज़ें बनती हैं जो भी हम बनाते हैं। तो इसलिए मैं यहाँ पर ग्रेट करके ले रही हूँ। तो ये देखिए सभी आलूओं को यहाँ पर हमने अच्छी तरीके से ग्रेट करके रख लिया है। तो इस तरीके का ग्रेटर फ्रेंड्स ज़रूर रखें अपने किचन में, बहुत काम की चीज़ होती है ये। तो ये देखिए हो गया आलू हमारा तैयार। और फटाफट से हम देख लेते हैं यहाँ पर हमारी प्याज और मिर्च भी अच्छे से भुन गई हैं। इसमें हम डाल देंगे मसाला। ये हमने गरम मसाला रखा है होममेड, जो कि एक चम्मच है। इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तो मसाले को तुरंत मिक्स करें ताकि ये जले नहीं। ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे वही आलू जो कि हमने ग्रेट करके लिए थे। तो चलिए फटाफट से आलूओं को इसमें डाल देते हैं और मिक्स कर देते हैं। तो बस ये देखिए अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि ग्रेट किए हुए आलूओं का टेक्सचर कैसा रहता है। अगर आप हाथ से मसल करके लेते हैं आलूओं को, फिर उसमें कोई ना कोई गुठली रह ही जाती है और वो फिर मज़ेदार नहीं लगता है। आप कोई भी डिश बनाते हैं तो आप इस तरीके से अगर ग्रेट करके आलूओं को डालेंगे ना, बहुत ही मज़ेदार डिश बनती है और ख़राब होने का चांस ज़ीरो परसेंट। तो बस इस तरीके से अच्छी तरीके से आलूओं को हम मिक्स कर लेंगे और इसमें बिल्कुल भी ज़्यादा ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है। और बाकी स्पाइसेस आप चाहें तो अपने हिसाब से डाल सकते हैं। ये देखिए अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। इसको मिक्स करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये देखिए अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। सभी आलू अच्छी तरीके से मिल गए हैं। अब इसमें बारी है नमक डालने की। तो यहाँ पर हम स्वाद अनुसार अपनी नमक डाल देंगे। जितना आप नमक खाते हैं उस हिसाब से डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगी। अगर आप प्लेन आलू से बनाना चाहें फिर भी आप ये रेसिपी बहुत ही आराम से बना सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा मसाले नहीं पसंद हैं तो आप प्लेन आलू से भी इसको बना सकते हैं। तो ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। लास्ट स्टेज में हम डाल देंगे इसमें कटा हुआ हरा धनिया और ये रही हमारी बिल्कुल मसाले का बेस तैयार हो गया है। तो आलू को हम ठंडा कर लेंगे दो से तीन मिनट, तब तक हम एक दूसरा काम कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ पर हमने लिया है सेवइयाँ। ये जो वही सेवइयाँ हैं जिससे हम डिज़र्ट बनाते हैं खाने के लिए। तो ये देखिए बिल्कुल महीन वाली सेवइयाँ हमने लिया है। इसको हम थोड़ा सा क्रश करके लेंगे, यानी छोटे टुकड़ों में तोड़ करके लेंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से बारीक बारीक टुकड़ों में तोड़ लेंगे। बिल्कुल परफेक्ट है, इसी तरीके से चाहिए। इसके साथ यहाँ पर हमने लिया है कॉर्न फ्लोर। ये है तीन से चार बड़े चम्मच। अगर आपके पास कॉर्न नहीं है, कॉर्न फ्लावर नहीं है, तो आप इसकी जगह मैदे का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसकी एक स्लरी बना लेंगे, यानी कि इसका एक घोल तैयार करेंगे जिससे हम कोट करेंगे अपनी जो icecreem वाली cutlet बना रहे हैं उस पर। तो ये देखिए अच्छा एक लम्परी हमने घोल तैयार कर लिया है। तो घोल को भी बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप मैदे से बना रहे हैं तो थोड़ा सा गाढ़ा रखिएगा। तो यहाँ पर हमने आपको स्टिक दिखाई, बिल्कुल इस तरीके की स्टिक ले लेनी है icecreem वाली और इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सा आलूओं का पोर्शन लेना है और स्टिक बीच में लगाते हुए इसको, ये देखिए मैं कैसे कवर कर रही हूँ स्टिक को, इस तरीके से, हाँ इस तरीके से लगा करके और इसको अच्छे तरीके से शेप दे देना है। ये देखिए बहुत ही आराम से बन गई बिल्कुल icecreem की शेप। ये फ़ायदा होता है जब आप आलूओं को ग्रेट करके लेते हैं, बिल्कुल कहीं से टूटेगी नहीं। आगे आप प्रोसेस में देखेंगे बिल्कुल आपकी cutlet एकदम से अच्छी परफेक्ट रहेगी, कहीं से भी ख़राब नहीं होगी। तो चलिए इसको रखते जाते हैं पहले। यहाँ पे हमने एक बैच बना लिया है। चलिए एक बार हम इसको असेंबल कर लेते हैं, फिर आगे के बैचेस तैयार करेंगे। कॉर्नफ्लोर को एक बार और मिक्स कर लेंगे क्योंकि इसको रख देने पर ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है।
तो चलिए अब हम इसको डिप करेंगे घोल में, यानी कि जो हमने ये स्लरी बनाई है ना इसमें। तो ये देखिए, ये कॉर्नफ्लोर का घोल है, इसलिए ये थोड़ा सा हमने रनी रखा है, यानी कि थोड़ा सा पतला। लेकिन अगर नहीं है कॉर्नफ्लोर, मैदे से बना रहे हैं तो गाढ़ा थोड़ा सा घोल रखिएगा और बिल्कुल भी अंतर नहीं आएगा, चाहे आप मैदे से बनाएं या कॉर्न से बनाएं। सिर्फ आपको थोड़ा सा कंसिस्टेंसी का ध्यान रखना है, मैदा थोड़ा गाढ़ा रखेंगे और कॉर्नफ्लोर है तो थोड़ा पतला भी चल जाएगा। ये देखिए, अब हम इसको अपनी सेवइयाँ जो रखी थी क्रश करके इस पे डाल देंगे, अच्छी तरीके से कोट कर देंगे। अगर आपको ज़्यादा क्रंची cutlet पसंद है तो भर भर कर सेवइयाँ लगाइए, बहुत ज़्यादा ज़्यादा सी, और थोड़ी सी कम क्रंची भी चलेंगे ना। कम क्रंची मतलब जो मैं लास्ट का कम क्रंची बोल रही हूँ ना, वो भी बहुत क्रंची होने वाला है फ्रेंड। तो अगर आपको एक्स्ट्रा क्रंची चाहिए तो ज़्यादा सी सेवइयाँ लगाइए, और अगर आपको मीडियम क्रंची चाहिए तो इतनी बिल्कुल परफेक्ट है। ये देखिए बन गया। तो चलिए हम इसको यहाँ पर रख लेते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से सभी को बनाकर तैयार करना है। आइए अब हम इनको फ्राई करेंगे। cutlet है तो फ्राई करना तो बनता है। तो यहाँ पर हमने तेल गरम होने रख दिया है, बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम पर है तेल हमारा गरम, और इसमें हम एक एक cutlet को उठाकर डालते जाएंगे इस तरीके से। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट। थोड़ी सावधानी से डालिए, तेल के छींटे ऊपर ना आए। अब हम इनको एक साइड अच्छे से फ्राई होने देंगे। कितने बढ़िया दिख रहे हैं और ये लग रही है कि बिल्कुल icecreem को हम फ्राई कर रहे हैं। तो ये देखिए अब ये अच्छे से फ्राई हो जाएंगी। जब एक साइड नीचे फ्राई हो जाएंगी तभी हम इनको पलटेंगे। तो हम देख लेते हैं कि इनका नीचे से क्या हाल है। वाव, तो ये नीचे से अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। तो सभी को हम पलट लेते हैं इस तरीके से। सभी को हमने पलट लेना है। परफेक्ट। ये देखिए एकदम मज़ेदार क्रंची, एकदम गोल्डन ब्राउन cutlet हमारा कितना मज़ेदार दिख रहा है। तो इसको हम निकाल लेते हैं तेल से बाहर। और फ्रेंड्स ये बिल्कुल आप इसको ज़ीरो ऑयल भी बोल सकते हैं। हमने इसे फ्राई किया है लेकिन इसने बिल्कुल भी तेल को अपने अंदर अब्जॉर्ब नहीं किया है। बहुत ही टेस्टी लग रहा था खाने के बाद, मैं आपको एक्सपीरियंस बता रही हूँ। बहुत ही मस्त लगा, बहुत ही अच्छा लगा, बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आया। तो ये देखिए हमने इसको इस तरीके से बनाकर रख लिया है। आप अपने मनपसंद हिसाब से मेयोनीज से, ग्रीन चटनी से या फिर टोमेटो केचप से, जिस तरीके से मन करे आप सर्व करिए, इंजॉय करिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching.